अलो दोस्तों मैं आपसे जरूज किया अपने इस e-learning with दूर्गेर चनल पर मैं आज से आप लोगों का डेलेट का जो फ़र समेचर, सेगेंड समेचर है उसको मिला कर मैं आप लोगों के लिए हिंदी का हमारा थन क्लास आसे चलाएं जा रहा हूं और आज जो आपका पहला क्ल जिसको हिंदी को इक राष्ट भासा गूरूप में आपकी कहा गया है लेकिन अगर हम यह कहा है कि हिंदी हमारी राष्ट भासा है यह फिल्यखा नच जो हमारे देस में 29 राज जवासा कर Scratch अलाब इस अगर हम देखा हो च्ग्स अगर सभी के प्रदेशा है पहुत ही जो हमारी बहुत ही कंडि एक तुब हम हमारी दो गरदि भावारत के सहीड में पन्र देखने को क्या बहुत ही बहुत ही कब लेगा इसके बाद आगे चलते हैं हिंदी यहां दो गया और हिंदी अगर हम अंच्छे की बारें देखा जा तो हिंदी को अंच्छे 343 से लेकर 351 के अंतरगत रखा गया है हिंदी को अंशे तीन तीराली से लेकर तीन सो क्यान कंदर के रख्याएगा और इसके अलावा हमारी समधान सभाने हिंदी को हिंदी दीवस के रूप में कब से मनाना सुरू किया था ठीक तो यह होगे कुछ नारवन बात है जो हिंदी की बारे मगर आप हिंदी पढ़ने जा रहे कम इतना तो आपको पता होने साजेगी हिंदी हमाई ग्राजवासा है राशवासा है हिंदी को कि इस तारिक को कब से मना जाता है इसके अलावा हिंदी का जो समिधान में जो उल् वर्माला जैसा आप सबको पता है को वर्माला काफी जाधा कोशन पोपाइब आता है इसके आज आपको सबसेफर बात होता है इसमें दो हयो आता है पर दो हम एक आता सवर आता है स्वार किसे कहते हैं तो स्वार को हम जैसे नामस जानते हैं यह हमारा स्वार है अंग्रेजी में कहें किसे वाविल कहते हैं तो हिंदी में अगर कहें जो स्वार होता है स्वार की परिवादा कुछी स्वारा से होती है जिसको हम सोतंद रूप से बोल सकते हैं उसे हम क्या कहते आते हैं हैं उसे हम स्वर के अंदर कितने अच्छते हैं तो देखें लेक हद्वन करें हमारा जो स्वर आ है कहीं कहीं अभवा शुरों तो जो हमारे स्वरों की संख्य वो को मानि जाती है 13 तो सबसें पहले हम आते है देखते हैं तो लेखन का आधार पर जो 11 स्वरों को बहले हम देख लेते हैं तो देखिए a हो गया , उसके बाद a हो गया .. फिर E हो गया, फिर E हो गया, फिर छोटा हूँ, उसके बाद बडा हूँ, फिर O हो गया, O के बाद आउ हो गया, आउ के बाद आउ हो गया, आउ के बाद फिर आउ हो गया, फिर आउ, आउ के बाद आउ हो गया, आउ के बाद फिर आउ हो गया, फिर आउ, आउ के बाद आउ हो इसे में तो गिनेंगे तो एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नव, दस, ग्यारह बार है, एक माना जाता है रिसी को अगी स्वर के अंदर गत गत माना जाता है लेकिन अगर हम इस स्वर के रिसा जैसे मानने बता आपको चालन के अधारब कर देखा जाए लेकर लेखन के अधारबर हो जो हमारे सोरों की संक्ष्या होती वह 11 तो इसमें से हम अंग और अःक अगर हटा जेंगे अंग और अहाख ऊटा देंगे तो हमारे जो वह ग्यार हो जाएंगे तीन पर कक्लियर हो गया स्वर कितने प्रकारब सौर 11 प्रकार प्रकार होते हैं ए यू अ और रिषी थिк तो यहां तो इसके बाद आब आगे चलते हैं कि तो लो े हमारे स्वर統पनेंट। किया जाता है तो आयोग वा किने परखेर होते हैं आयोग मा कोल दो प्रकार को को कि आई योग वा कि संख्या कितни हैं लगा कर तो कौन होते हैं एक होता हुआ है एक होता है फिर दो प्रकार बते लिए रएज वाइग वाकर आयोग वा की परिवर्शाップ झा super其實 तो आयोगवा ना तो स्वर होता है और ना ही बेंजन होता है यानि जो ना तो स्वर के अंदर के अंदर काता है उसे हम क्या करते हैं आयोगवा आयोगवा कुल संख्या कितनी है दो होती है एक अंग होता है एक होता है और चिनी की रूप में बताना होगा ते एक बिंदी होग और वमस्करमे तो यह चलते हैं तो यहां मैंने आपको सवार के बारें बता सवाथ प्रकार के बारें बता उसके बाद आयोगवा को औरन किये अब आगे हैं हम देखते हैं तो यहें तो दोस्तों अभी तक आपने स्वर के बारें पढ़ा अब स्वर के बाद आते हैं बेंजन को पर तो बेंजन में जैसे कि स्वर की परिभासा मैंने अभी आपको बता कि स्वर को क्या है हम सोतंद रूप में बोल सकते हैं लेकिन बेंजन क्या होता है बेंजन में स्वर का ठीक व्लठा हो यह सोतंद रूप सरभ साहर्तुर्ष है प्लस प्लस गड़िए आ होनी बेंजने को कि को हम सोतनर रूप मेंूर सकते हैं किसी रूप किसी यह की सबिसाइब कि माहत सा से प्राकार लेगा ज़िस ohh इस्तार को समय प्रकरी तो भी कि जए हैं शूंसर अब दूर 스खे जोर बिदर उसकार तेरmos सब्सक्राश होता है बेंजन इनकी होता है 10 कि अत्यार से बेंजन जो होता है और 10 प्रकार होता हैं मुफ्वरा आपका आग्या कूर्षण में जो होते हैं र्याशंगा di union radar जो होते हैं और 10 anche region होता है स्पर्स बैंजन होता है और उसम बैंजन होता है तो हम सबसे पहले लेंगे केकि तो हम यहां पर आपको दिखाते हैं जिसमेंजन और अनतास बैंजन बाहले तो समसे पहले का से लेकर पूरा मात अगरों का हैं तो आपका पूरा पचीसो असपर्स बेंजेन आता है जैसे हो गया का ख ग घ अंग है इसके बाद आपका आगया च छ ज ज ज ज ज इह है फिर आपका आगया ट थ ड ध अड फिर त थ द ध न प भ भ भ म तो जो अभी तक आपने देखा चाहां से लेकर मात यह इतने यानी पांच इधर पांच इधर पांचada पचाव पचीछ आणि आपका जो असपर्स बेंजेन है उसकी संख्या पचीस मानी घ गई कितनी मानी गये पचीष मानी गये इस तरह से तो मुस्यILL में भ गए उसस होजय कितनी है उसी बेंजन वैसे अगर देखा जा है होते तो होते तो कई प्रकार का है लेकिन जो मुख्रू से देखा जा उसी बेंजन भी चार बढ़ा के माने का है कौन कोन माना गया है स, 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 और ह, यानि जो एक बड़ा सा होता है, छोटा बाला सा, खटखुनो आला सा और जो ह होता है, ये आपके चारों आ जाएंगे, उसमें बेंजन के अंतरगर, ठीक, तो उसमें बेंजन जो होते हैं, वो भी चारगर होते हैं, स, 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 और ह, तो ये आपके उसमें बेंजन क गेंगे तरह जाएंगे इसी तरह आयागा आपका थनकी कि तफाह उस ब्हेंजन में यह आपके यह जो चारों है यह आपके अंतत सी बेंजन है कौन सी बेंजन है अंतत सी बेंजन ठीक तो अभी तक आप लोगों ने बेंजन के बेंजन के अंतर क्या क्या देखा बेंजन जो होते हैं बेंजन और हाँ एक बात और बेंजन की कुल संख्या कर लेखन के अधार पर तो बेंजन को उसे लेखन की आधार पर 33 मानी गई है कितना 33 यह जो वह जो होते हैं तो उनकी से पतीस मानी गई है ठीक फिर उसके बाद आता है अंतास बेंजन अंतास बेंजन संगत चार माने गए यह रह लव है इसके लावा आता हूस बेंजन उस बेंजन इसके बाद हर आएगा इसके लावा अन्ता सिबेंजन को हम एक और नाम कहते हैं वो नाम है अर्दस्वार अन्ता सिबेंजन को हम अर्दस्वार की संग्या भी देते हैं या कहते हैं ठीक तो यहां तक आपका हो गया अब आगे चलते हैं अगला जो टापिक उसको देखते हैं इसके बाद बुशा जाता है पंचमाच्छर किसे कहते हैं या अनुनासिक किसे कहते हैं तो हमारा जो लाश्ट वाला यह अन्य, इय, अड, न, म, यह जो आपके पांचों हैं इसे दो नाम से पुकारते हैं एक है पंचमाच्छर दूशरा है अनुनासिक पंच माच्छर ठीक अब दूसरा है अनुनासि यानि ये दो नाम जाना था एक होता है पंच माच्छर दूसरा होता है अनुनासि अब अनुनासि की परिभासा क्या है अनुनासि किसे कहते है जैसा कि नाम सही पर चल जाता है अनुनासि यानि जो नाक के द्वारा बोला जाता तो यहां तक आपका हो गया अब इसके बाद चलते हैं इसको कितने भागों बाटा गया है जैसे आपका यह हो गया इसे अगर हम कहें तो यह आपका हो गया करवर हो गया इसी तरह यह आपका आता है जावर के अंतर रागर ठीक इसी में यहां पर बताने जा रहा है वह सबसे मोड्स इंपार्टन माना यहाँ था आप मैं यहां पर बताओंगा एक तो नंबर के इसमें इसमार में पूरेर्षाहीत हरा में यह पूछा जाएगा आगे देखते हैं कहहते हैं Дेज्छ अखफ इसे कहते हैं कंट इसे क्या कहते हैं कंट के बाद अब आपका आता है इसे कहते हैं तालब बेर क्या कहेंगे इसे तालब बेर ठी तालब के बाद फिर अगला आता हमारा टैठ है डड़ है यह जो हमारा यह तवर तवर है और इस तवर कहेंगे मुर्धन ने मुर्धन हो गया इसके बाद तवर नाम से पता चल रहा है इसको हम दांतों की सहाता दांत और जिवा की सहाता बोले तो इसलिए से कहते हैं दंत इसे कहेंगे दंत फिर उसके बाद लाज़ क्राता पाखः बाभव्हमा यह आपका आता है इसको हम खोठो की सहाता बोलते इसलिए से कहेंगे ओस्ठ तो यह आपके पांचों हो गए तो अभी तक जो मैं आपको बेंजन बारे मता है बेंजन बारे में एक बारे में आपका फिर से रिउजन करा दे रहा हूं जैसे बेंजन बेंजन अगर हम लेखन की दिर्ष्टी देखें उचारां की दिर्ष्टी तो हम उसे 33 मानते हैं किसने म इसके बाद आपका हता है में खाट अनद और में किसके सांफयाल इसके और मा कितर बड़न रहुत करते हैं अन्ता सी बेंजन को एक और नाम से पुकारते हैं यह क्या है मारा अर्धस्वार क्या कहेंगे इसको आर्धस्वार भी से बोला जाता है इसके नाम अब देखते हैं कि क कंट आपका दौरी यह की अंदर गरेख इसके नाम है तालब चावर में आता है अपتरम है अपिर मुर्धा नाम आपका ट्राव वर्जाएगा और दंथ जो जो है वे आपको आ जाएका तावर्ग में अब फिर पऽवर्भ नार अन्यट आपका आजाएका अ धरकस हो बाया यह सोप्स कॉख सरम एक पर धी चलते हैं स्वार की और उसमें एक छूट गया तो बहुर में प्रेकर सिजाल रहा हूं आपका हता है स्वर के प्रकार पुछा हता है तो स्वर भी तीन प्रकार होते हैं जिस तरह से आपका बेंजन तीन प्रकार होते हैं असपर्स बेंजन अंतास बेंजन उस बेंजन उसी प्रकार आपके जो स्वर होते हैं वो भी तीन ही प्रकार के माले गए हैं आप तीन प्रकार कौन कौन है वह पहला प्रकार है अपका दीर्ग स्वर दीर्ग स्वर इसके नामा दूसरा है आपका हरस्वर तीसरा आप कहा जाएगा प्लूट स्वर प्रूद सोर अब आएए देखते हैं कि हरस सोर की दिनप्रगार होते हैं दीर की सोर की दिनप्रगार होते हैं और प्रूद सोर के अंदर करें कौन कौन से सब आते हैं तो सबसे पहले हम चलते हरस्वर के अंदर कर तो हरस्वर माने जैसे हरस से ही पता जलता है हरस्वर माने क्या होता है हरस्वर माने होता है छोटा दीर भिमाने होता है बड़ा ठीक हरस्वर माने होता है छोटा दीर भिमाने होता है बड़ा अब हरस्वर के अंदर कर चार स्वर रिसी यह आपके आजाएंगे हरस्वर के अंतर गए कौन-कौन आ-ई-उ उसके बाद छोटी चोटा उ और रिसी अब इसके अलावे यानि हरस्वर की जो संख्या होती है वो चार प्रकार होती है किने प्रकार की चार कि अब आपके चलते हैं दीर किस्वर हमारा साथ प्रगार होता है कौन को होता है एक होता है आ बड़ी इसके बाद बड़ा उ फिर आ ई उ फिर ए आई ओ आओ एक दो तीन चार पांच छह साथ ठीक तो यहां पर आपका दीर किस्वर आ गया है तो हर्यस प्रूश पांच सार पांच बनाव ने कोशिवर प्रभा अगते हैं हर्य साथ प्रूश फिसे प्रूस प्रूंश को सेगते हैं मैंने पहले बता हरस मान होता है जिसको बोलने में हमारे जो मुख की वायू है कम वायू के अंसार उसे हरस्वर कहेंगे जो मुख की वायू है वो अधिक उत्पन होती है उसे क्या कहेंगे अफिसस्वर की बात क्यों होता है तो कुफ स्वर मिल्ग और हरस्वय भी ज्यादा समय इसको बोलने लगता है इसके अंदर का जैसे आज ओम ओम आ गया उसके बाद आपका हो गया हरेव यानि किसी भी सब्द को किसी भी वर्ड को अगर हम खीच कर बोलते हैं तो हमारा आपका आता है देटी सौर होगे हरा स्वर और जो बेंजन बदास में से अर पर गिर के अंदर के अथी आथा सभींती बेंजन भी सभीन कुल चार मगर को चार मगर होते हूँ कॉन कॉन एचे देखते हैं ईख होता है कि थ है दो इसके बाद आपका आता है कश्छषळ गया अपहलो सभीन है तो दो स्रब दो दोगिंती grey Roth- इसकी इसजी 1973 च्जामपल करोब दी बड़कि लेकिन प Radio को कि व्राइब और द दिएगा Πरें को मिलागीं तो कभी कभी यहां पर आफसरा में आपका यह क綁ग मुझन आपका पहल प्लस है जो आपका पहला चरा है को इसलिए आपका शुद हो गया और को हो है तो यहां पर चाका हो गया अब आये देखते हैं एक रॉता को जो्धिंगत ॉस्पना आथा इनितिमिंश सेब्सlive सब्सेखर कर सब्सक्रान के जुच मझोना था है मिल उसलिए इसके बाएं आपका ना से स्र जो बनता है सरीखावाले स्र से एनि बड़े वाले स्र से प्लस र से ठीक तो आपका ये चार प्रकार की समयुक्त बेंजन होगे कौन कौन इसके लामा ये बनता है से ठीक आईए अब देखते हैं अलफबराण और महापराण ये आपके wisdom, जिसकों बोलने में कम समय लगे। जिसको बोलने में कम समय लग उसे क्या कहेंगे अलफप्राण कहेंगे अगर महाप्राण कहागर हम परिफांस एक बात करें तो जिस वर्ड को बोलने में हमें ज्यादा समय लग उसे महाप्राण कहेंगे और अलफप्राण जिस वर्ड को बोलने में हमें कम समय लग उसे अलफ स्थिप्राइन कफ्राइन प्राइन प्राइन बंदक कहले हैं हो चांद परोंफ यह स्वार को Right तर्गत आते हैं जितने भी आपके स्वर है वो सभी क्या है अल्व प्राण है इसके नामा बेंजन में आपके कौन कौन से अल्व प्राण इसको देखते हैं बेंजन में आपका जैसे आपका आगया कर ये आपका अल्व प्राण है इसके लावा ये गर ये भी अल्व प्राण प्रान फैराएं इसे तिर दो प्रहरा है इस उसलिए को क देखें, आपा प्रान पर जीविविश पान टाइद है। खा को दो इसके लावा गा को तीन घा को चार और अंगा को पांच माना आता है तो अल्व प्राण को हम देखें एक यहां पर पहले में तीसरे में फिर पांच वे में यानि अल्व प्राण को हम 135 यह ट्रिक है अल्व प्राण को हम 135 से पहचान सकते हैं 135 के अंदर जितने भी आ सब क्या होंगे अलब प्रान होंगे ठीक अब आजे देखते हैं महाप्रान में बाकि जो स्वेश बचते वह आपके महाप्रान में यह सब आपके महाप्रान के अंतरकथ में आएंगे महा प्राओं की जूत्र वह क्या है, महा प्राओं में 24 है. हैंनि हम América के 135 और महा प्राण कंना 24 हम कहेंगे. ठीक और अकर वैसे आप पहज करने सकें, तो काकी के चलो चहरे लिखने हैं, कि durability सबसे पहले छोटा रिथा है वो इसके Grab d calls बाद बड़ा प्राओं壓 पिर लुट प्राण फिर महाप्राच फिर अल्वप्राच तो यहां पर आ आगै तो अल्ब प्राच बारे में एक बार फिर देख लेते हैं अल्वप्राच में कि अंदर के जितने भी स्वर हो है स्वर है वो सभी आपके क्या है अलव प्राण है इसके लावा है पहले में तीसरे में और पांचों में जितने भी आपके बेंजन है वो सब आपके क्या है अलव प्राण है अब आते हैं महा प्राण महा प्राण में दूसरे और चौथे में क कर ना गते हैं इसके लाव जिटने भी उ precisa में जये रैंइकिवता कितनी पीफ़ी सभ के कुल चार थी कौनकों तीनो सह हो गये हंती सर इसकेल हां यह चारों महा प्राण की हैं अंतरगत inventory फीर कि यह चारों महाप्राण के अंतर्गत आते हैं तो यहां तक आपका हो गया अलुप्राण महाप्राण तो आज को आपको स्वर की बारे में बता है स्वर में किन्ने फ्रकार होते हैं तीन फ्रकार के कौन कौन होते है ये भी बता है देर की स्वर हरस्वर प्लूजज स्वर कैसं युजित वर्य jus तो ठीक है आज के लिए मैं अपनी क्लास यही पर समात करता हूँ कल जो मैं आपका कल deux लूँगा उसमें आपको बता जाएगा बिराम चिन्डू का प्रयोग जैसा कि आपके से लबस भी रां चिन्लू की प्रयोग है उनकी परिवास उनका प्रयोग्त कहां कहां पर कैसे कुछ यह उसके बारे में बता और अभी वर्माला में अभी आपका जो छूट रहा है अगोस इसके बार इंकल में बताऊंगा और इसके नावा आपके जो बिलोम है पर्यवाची है इंसार की क्लास ही मैं एक दिन लूँगा क्योंकि यह आपका महराथन क्लास चल रहा है ठीक तो इसलिए मैं जितना ज्यादा हो सकता है यह तीन चार दिन हो मैं अधिसाधी क्लास लेकर आपको बेतर अधिनानी पोसित करूं खासकर हिंदी अब इसके लिए आपके संथी क्लास भी इसी चैनल पर मेरे द्वारा ही चलाए जाएगा ठीक तो आज के लिए इतना ही जैहिंद जैवर क्या करें से